दुनिया में ऐसे भी देश हैं जो अपने उपर से कितने भी अमीर और ताकतवर क्यों न दिखाए लेकिन रियल में करज में डूबे हुए हैं अब चाहे ये देश अपने करज को छुपाने की कितनी भी कोशिस क्यों न करें लेकिन वर्ट बैंक के रिपोर्ट सभी देश की सचाई को सामने ले ही आती है अब आपके मन में ये सवाल आ रहा होगा कि वर्ट बैंक क्या है और इसके पास पैसा कहां से आता है तो चलिए जानते हैं ये कई संस्थाओं का समूभ है वर्टमान में वर्ट बैंक में 189 देश सदस्य हैं और ये देश एक निश्चित धनरासी देते हैं और इसके बले उन्हें World Bank या International Bank से एक निर्धारित दर पर ब्याज मिलता है और World Bank से जो देश करज लेता है उस दर से 0.5% अधिक दर पर ब्याज लेता है तो आप समझ गए होंगे World Bank के पास पैसा कहां से आता है तो चलिए जानते हैं दुनिया के 5 सबसे ज़्यादा करज में दूबे हुए देशों के बारे में नंबर 5 जर्मनी युरूपीय देश जर्मनी भी इस लिस्ट में सामिल है तीन लाग संतावन हजार बाईस स्क्वाइर किलोमेटर में फैले जर्मनी की पॉपुलेशन आठ करोड पैंतिस लाग है ये दुनिया की फोर सबसे बड़ी एको सकर्ज है साथ ही कोईड और रूस युक्रेन वार में पूरे युरूपीय कंट्री का बजट बिगड़ गया है नंबर 4 फ्रांस युरूपीय देश फ्रांस भी इस लिस्ट में फोर्त नंबर पर आता है फ्रांस की राजधानी पेरिस को सबसे खुबसूरत सहरों में से एक माना जाता है वहीं यहां मवजूद एफिल टावर लोगों के लिए पोइंट ओफ अटेक्शन माना जाता है इसे देखने के लिए पूरी दुनिया से टूरिस्ट आते हैं पांच लाग तिरालीस हजार नाउसो चालिस स्कौर किलूमिटर में फैले फ्रांस की ग्रेट ब्रिटेन एक समय में पूरी दुनिया पर राज करने वाला देश जिसका सूर्य कभी अस्त नहीं होता था वो आज भी इस लिष्ट में सामिल है करोना महमारी से निपटने के लिए इस देश ने कर्ज लिया था जिसका सिधा असर अब इसके कर्ज दर को बढ़ाने में सामने आया है 2,42,500 स्कूर किलोमेटर में फैले इस देश की पॉपुलेशन 6 करोड 80 लाग है ये दुनिया की छठवा सबसे बड़ी इकोनॉमी है इसके बाद भी ये देश तीसरा सबसे बड़ा कर्ज में डुबा हुआ देश है वहीं इसके उपर कर्ज 138.5 बिलियन य जापान दुनिया में सबसे करजदार देश है तो सायद आप यकीन नहीं करेंगे लेकिन यह सच है टेकनलोजी के मामले में फूरी दुनिया में आगे आने वाला देश कर्ज के मामले में भी आगे है इस्ट ऐसिया में मौजूद छोटा आइलेंड नेशन है इसका एरिया 23 लाग 77,975 स्क्वाइर किलोमिटर है भारत से कहीं छोटा देश होने के बावजूद भी जापान की जीडिपी कहीं जादा है जापान की पॉपुलेशन 12 करोड है जापान का करज 4.77 ट्रिलियन यूएशडी है जापान यूएश और चाइना के बाद तीसरी सबसे बड़ी एक परसा देता है स्री लंका को इतना करज दिया था कि स्री लंका उसे चुका नहीं पाया और मजबूरी में स्री लंका को अपना हमबन टोटा बंदरगा 99 साल के लिए पट्टे पर दे दिया वैसे ही पाकिस्तान, मालदी, उतजाकिस्तान, मंगोलिया जैसे छोटे देसों को और इसका population एक अरब से भी जादा है, वर्तमान समय में चाइना का कर्ज 375 लाख करोड रुपए है, जनसंख्या अधिक होने के कारण प्रतिव्यक्ति के उपर 8971 USD है, यानी चाइना की करंसी युवान की बात करें तो मातर 60,000 रुपए है, वैसे आप दुनिया के सभी करजदार देशों के बारे में जान लिया, लेकिन भारत के नागरिक होने के नाते आपको अपने देश के बारे में जान लेना सही होगा, तो चलिए भारत के कुल करज के बारे में जानते हैं, वैसे तो भारत सबसे करजदार देश में नहीं आता, पर फिर भी देखा जाए तो 30 मार्च 2022 के रिपोर्ट के अनुसार भारत का कर्ज 128.41 लाग करोड हो गया है और साथ ही देश के पॉपुलेशन 130 करोड से अधिक है इसके हिसाब से परती बेक्ती पर 98,776 रुपए कर्ज लदा है तो दोस्तों ये थी दुनिया की 5 सबसे कर्जदार देश अगर जानकारी अच्छी लगी तो चैनल को सबस्क्राइब करें मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक अपना ख्याल रखें